Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, Kavita ki bunai में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए सिंगल कलर में बहुत ही प्यारा सा स्वेटर का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। तो ये स्वेटर का डिज़ाइन आप लोग जेंट्स के लिए, ladiss के लिए, बच्चों के लिए कहीं पर भी आप ये डिज़ाइन बना सकते हैं। तो ये डिज़ाइन बनेगा हमारा चार चार फंदों के मल्टीपल में। तो आपने चार फंदे, चार फंदे, चार फंदे लगाने हैं। उसके अलावा आपने एक फंदा एक्स्ट्रा ज़रूर रखना है। तो ये हमारी डिज़ाइन की पहली सिलाई है सीधी साइड से। पहला फंदा उतार दिया, ठीक है, पहला फंदा उतार दिया, धागा अपनी तरफ, एक, दो और एक तीन, तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब एक फंदे पर हमने तीन फंदा करना है। एक फंदा बना दिया, दूसरा लपेटा, फिर तीसरा फंदा बना दिया, ठीक है। अब पूरे फंदे इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। तीन फंदा उल्टा, एक फंदे पर तीन फंदा बनाएंगे। डिज़ाइन की पहली सिलाई है सीधी साइड से, फर्स्ट रो राइट साइड। एक, दो, तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक, दो और एक तीन, एक फंदे पर तीन फंदा बना दिया। फिर से धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदे पर तीन फंदा बनाना है। एक बनाया, दूसरा लपेटा, फिर तीसरा बना दिया। फिर से धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदे पर तीन फंदा बनाएंगे। एक फंदा बना दिया, दूसरा लपेटा, फिर तीसरा फंदा बना दिया। पूरे फंदे पहली सिलाई पर रिपीट करेंगे, तीन फंदा उल्टा, एक फंदे का तीन बनाकर। अब लास्ट में हमारा तीन फंदा उल्टा बनाने के बाद फिर से एक फंदे पर तीन फंदा करेंगे। एक फंदा बना दिया, दूसरा हमने लपेटा, फिर तीसरा फंदा, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे, एस स्टिच, एक फंदा सीधा। तो ये हमारी डिज़ाइन की पहली सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट हो गई। डिज़ाइन की दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से, पहला फंदा उतार दिया, धागा पीछे। अब जो तीन फंदे सीधे तरफ से उल्टे हैं, उल्टे तरफ से तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ। जो हमने एक के तीन फंदे करे थे सीधे तरफ से, अब उल्टे तरफ से तीन फंदा उल्टा, तीन फंदा उल्टा, ठीक है। अब यही फंदे हम छः फंदे, तीन फंदे सीधे डिज़ाइन के जो हमने एक के तीन फंदे करे थे, तीन फंदे उल्टे, यही रिपीट करेंगे। दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से, एक दो तीन फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक के जो तीन फंदे करे थे ये हमारे डिज़ाइन के फंदे हैं, तीन फंदा उल्टा, जो डिज़ाइन के तीन फंदे हैं वो तीन फंदा उल्टा, फिर जो हमने सीधी तरफ से तीन फंदे उल्टा बनाया था उल्टे तरफ से तीन फंदे सीधे, पूरे फंदे कंप्लीट करेंगे। तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, डिज़ाइन का तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक दो तीन फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक दो तीन फंदा सीधा, धागा पीछे, तीन फंदा सीधा, तीन फंदा उल्टा बनाकर कंप्लीट करेंगे पूरे फंदे उल्टे तरफ से दूसरी सिलाई। ये हमारी डिज़ाइन की दूसरी सिलाई हो गई कंप्लीट। डिज़ाइन के तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। डिज़ाइन की तीसरी सिलाई थर्ड रो है राइट साइड, पहला फंदा उतार दिया, शुरू के तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब ये देखिए जो हमारे डिज़ाइन के तीन फंदे हैं, ये तीन फंदे हमने सीधे ही बनाने हैं, एक दो तीन फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, जो तीन फंदे उल्टे हैं उल्टे ही बनाएंगे, तीन फंदा उल्टा, दो तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब ये जो डिज़ाइन के तीन फंदे हैं सीधे, ये सीधे ही बनाएंगे, एक दो तीन, इस तरह से तीसरी सिलाई सीधी तरफ से कंप्लीट करेंगे। तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक दो तीन फंदा सीधा, एक दो तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन फंदा सीधा, एक दो तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन फंदा सीधा, लास्ट में तीन फंदा उल्टा, एक स्टिच सीधा। इस तरह से तीसरी सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारी तीसरी सिलाई कंप्लीट हो गई, थर्ड रो राइट साइड सीधी तरफ से। डिज़ाइन की फोर्थ रो चौथी सिलाई उल्टे तरफ से। पहला फंदा उतार दिया, धागा पीछे, एक, दो, तीन फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन फंदा उल्टा। अब पूरे फंदे हम ऐसे ही रिपीट करेंगे, चौथी सिलाई उल्टी तरफ से, एक, दो, तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन फंदा उल्टा। पूरे फंदे कंप्लीट करेंगे। ये हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई उल्टे तरफ से। डिज़ाइन की फिफ्थ रो पांचवी सिलाई है सीधी तरफ से। ये देखिए, ये हमारा डिज़ाइन का लुक बनकर आ रहा है। पहला फंदा उतार दिया, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे। ये जो तीन फंदे उल्टे आ रहे हैं सीधे तरफ से हर बार आपके उल्टे ही आएंगे, ठीक है। अब ये देखिए, ये डिज़ाइन के तीन फंदे हमारे, पांचवी सिलाई सीधी साइड से। ये बीच वाले फंदे को हमने सीधा करके इधर लाना है इस तरह से। ये देखिए, बीच से हमने सामने ला दिया। अब ये तीन फंदों का एक करना है, जो हमारे तीन फंदे थे इस तरह से। अब ये तीन फंदों का एक करेंगे। ये देखिए, ये हमारा प्यारा सा डिज़ाइन का लुक बनकर आया है। पांचवी सिलाई में इस तरह से डिज़ाइन बनाना है आपने। फिर जो बीच में जो गैप के तीन फंदे उल्टे हैं, हर बार उल्टे ही बनेंगे। और जो डिज़ाइन के हमारे तीन फंदे हैं, बीच वाला फंदा को इस तरह से सीधा करते हुए सामने लाएंगे, फिर तीन फंदे का एक करेंगे, फिर तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे, बीच वाला फंदा को सामने ला दिया, तीन फंदे का एक किया। ये देखिए हमारा डिज़ाइन बनकर आ रहा है। फिर एक दो तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब ये जो डिज़ाइन के तीन फंदे हैं इस तरह से तीन फंदे का एक करेंगे सामने लाकर, ठीक है। तो पूरे फंदे पांचवी सिलाई है सीधी साइड से कंप्लीट करेंगे। ये हमारे डिज़ाइन की फिफ्थ रो पांचवी सिलाई हो गई कंप्लीट सीधी तरफ से। लास्ट एक स्टिच सीधा। ये देखिए ये हमारा प्यारा सा डिज़ाइन बनकर आया है। डिज़ाइन की छठी सिलाई उल्टे तरफ से, धागा पीछे। अब ये जो तीन फंदा सीधा है सीधा ही आएगा, तीन फंदा सीधा। और जो हमने डिज़ाइन के तीन फंदे को अब एक करा है ये एक फंदा उल्टा। अब पूरे फंदे ऐसे ही रिपीट होंगे, तीन फंदा सीधा एक फंदा उल्टा, ठीक है। डिज़ाइन की छठी सिलाई, छः सिलाई का डिज़ाइन है लेकिन कंप्लीट हमारा बारह सिलाई में होगा ये डिज़ाइन। इस तरह से एक फंदा उल्टा, एक दो तीन फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक दो तीन फंदा सीधा। डिज़ाइन का जो हमने तीन से एक करे थे वो डिज़ाइन का फंदा उल्टा, बाकी तीन फंदा सीधा। इस तरह से पूरे फंदे कंप्लीट करेंगे उल्टे तरफ से। ये हमारी सिक्स्थ रो कंप्लीट हो गई उल्टे तरफ से। अब यही छः सिलाइयाँ हमने फिर से रिपीट करनी है और साथ में हमने जगह चेंज करना है ये डिज़ाइन का। अब ये जो हमने तीन फंदे उल्टे बनाए हैं, अब यहाँ पर हमारा डिज़ाइन बनेगा और जो हमारा एक डिज़ाइन बना है एक दो तीन, ये तीन फंदे उल्टे बनेंगे। तो इसको आपने ये डिज़ाइन को लेकर चलना है। जैसे एक दो तीन फंदा उल्टा, अब यहाँ पर ये हमारे एक फंदे पर इस पर डिज़ाइन बनेगा। जैसे इधर तीन फंदा उल्टा बना था तो बीच फंदे पर अभी डिज़ाइन बनेगा। डिज़ाइन हमारा सेम वही है लेकिन जगह चेंज हो रहा है। फिर से एक फंदा उल्टा, ठीक है, धागा पीछे। अब ये देखिए जैसे यहाँ पर एक डिज़ाइन का फंदा और इधर उधर का फंदा, ये तीन फंदे उल्टे आएंगे और ये फंदा हमने जहाँ पर तीन फंदे उल्टे थे बीच वाले उल्टे फंदे पर हमने सेम वही डिज़ाइन बनाना है। एक फंदे का तीन बनाना है, एक बना दिया, दूसरा लपेटा, तीसरा बना दिया। डिज़ाइन की आप सातवीं सिलाई बोले चाहे पहली सिलाई बोले, लेकिन हमारा डिज़ाइन कंप्लीट बारह सिलाई में होगा। फिर से सेम वही, ये देखिए जैसे ये बीच में डिज़ाइन बना है, एक दो तीन, ये तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब जो हमारे तीन उल्टे में से बीच वाला फंदा है इधर, इस पर डिज़ाइन बनना है। फिर से एक फंदे पर तीन फंदा, एक फंदा बना दिया, दूसरा लपेटा, तीसरा फंदा। अब इस तरह से रिपीट करेंगे फिर से। तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब बीच वाले उल्टे फंदे पर एक के तीन फंदे बनाने हैं। एक फंदा बना दिया, दूसरा रोल किया, तीसरा फंदा बना दिया, तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा बना दिया, दूसरा लपेटा, तीसरा बना दिया, एक, दो, तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदे पर हमने तीन फंदा बनाना है, एक, दो, तीन। ये देखिए पहले फंदे पर हमारा डिज़ाइन बनना है। अब इससे आगे हमने तीन सिलाइयाँ बिल्कुल सिंपल बुनाई करनी है, ठीक है। लास्ट के तीन फंदे उल्टे, एक फंदे पर डिज़ाइन बनेगा, एक फंदा, दूसरा रोल किया, तीसरा फंदा। इस तरह से पहली सिलाई हमने फिर से कंप्लीट की है। दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से, पहला फंदा उतार दिया, धागा पीछे, पहला फंदा सीधा, पहला फंदा सीधा। अब ये जो डिज़ाइन के तीन फंदे हैं ये हमारे उल्टे ही बनेंगे हर बार, उल्टे तरफ से उल्टे और सीधे तरफ से सीधे, जो हमने एक के तीन फंदे करे थे, ठीक है। ये फंदे हमारे उल्टे बनेंगे। तीन फंदा डिज़ाइन के तीन फंदा उल्टा और तीन फंदा सीधा, पीछे तरफ से इस तरह से आपको नजर आएगा। ये तीन फंदे सीधे बनेंगे। पूरे फंदे आप ऐसे ही रिपीट करेंगे। तीन फंदा सीधा, जो डिज़ाइन के तीन फंदे हैं ये तीन फंदे उल्टे, एक, यानी कि जो हमने एक के तीन फंदे करे थे वो तीन फंदे उल्टे, बाकी फंदे सेम बनाएंगे। तीन फंदा सीधा, डिज़ाइन के तीन फंदे उल्टे, तीन फंदा सीधा, डिज़ाइन के तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन फंदा सीधा। इस तरह से पूरे फंदे कंप्लीट करेंगे। दूसरी सिलाई है उल्टे तरफ से। ये हमारी दूसरी सिलाई हो गई कंप्लीट उल्टे तरफ से। डिज़ाइन की तीसरी सिलाई है हमारी सीधी साइड से, सेम वैसे ही बनाएंगे। पहला फंदा उतार दिया, एक फंदा उल्टा, अब यहाँ पर हमारे तीन फंदे डिज़ाइन के हैं सीधे। ये देखिए जो एक के तीन फंदे करे थे, एक दो तीन फंदा सीधा, एक दो तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे, डिज़ाइन के तीन फंदे सीधे, जो हमने एक के तीन फंदे करे थे सीधे साइड से सीधे, और तीन फंदे उल्टे। पूरे फंदे ऐसे ही कंप्लीट करेंगे, ठीक है, सीधी तरफ से। तीसरी सिलाई हो गई सीधी साइड से complete, third row right side से कंप्लीट, फोर्थ रो उल्टे तरफ से सेम जैसे फंदे आपको जैसे दिखेंगे वैसे ही बनाना है। पहला फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, डिज़ाइन के तीन फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन फंदे सीधे, डिज़ाइन के तीन फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे। इसी तरह से पूरे फंदे कंप्लीट करेंगे। चौथी सिलाई है उल्टी तरफ से, तीन फंदा उल्टा, तीन फंदा सीधा बनाकर। ये हमारी चौथी सिलाई कंप्लीट हो गई। उल्टे तरफ से जैसे आपको फंदे दिखेंगे सेम वैसे ही बनाकर कंप्लीट करना है। डिज़ाइन के फंदे उल्टे तरफ से उल्टे आएंगे हर बार, सीधे तरफ से सीधे आएंगे। तो ये देखिए फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब आ गए हम फिफ्थ रो में, राइट साइड पहला फंदा उतार दिया, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। पांचवी सिलाई में हमने तीन फंदों का एक किया था, आपको याद होगा। बीच वाले फंदे को सामने लाना है और सामने वाले फंदे को पीछे ले जाना है। इस तरह से सीधा करके सामने ला दिया बीच वाला फंदा, फिर तीन फंदे का एक करना है पांचवी सिलाई में। ये देखिए ये हमारा डिज़ाइन बनकर आया है। तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब ये तीन फंदे पर हमने पहला वाला बीच वाला फंदा को सामने और पहला वाला फंदा को नीचे से पीछे ले जाना है इस तरह से। फिर से एक दो तीन फंदा उल्टा। फिर से ये जो डिज़ाइन के फंदे हैं बीच वाले फंदे को सीधा करते हुए इस तरह से पीछे ला दिया, फिर तीन फंदे का एक कर दिया। पूरे फंदे ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। तीन फंदा उल्टा, तीन फंदे को एक करेंगे, बीच वाला फंदे को सामने लाकर सीधा करते हुए सिलाई पर लगाया, फिर एक कर दिया।
कंप्लीट करेंगे ये फंदे। ये हमारी डिज़ाइन की हो गई छठी सिलाई कंप्लीट, सॉरी पांचवी सिलाई कंप्लीट सीधी साइड से। ये देखिए हमारा डिज़ाइन बनकर कंप्लीट हो गया है। ये देखिए हमारा डिज़ाइन का लुक इस तरह से बनकर आया है। बहुत ही प्यारा सा ये हमारा डिज़ाइन है। तो अब छठी सिलाई में आप क्या करेंगे, सेम वही एक जो डिज़ाइन का फंदा है उल्टा, तीन फंदा सीधा, डिज़ाइन का फंदा उल्टा, इस तरह से छः सिलाई कंप्लीट करेंगे तो बारह सिलाई में ये हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोगों को मेरी डिज़ाइन वाली वीडियो अच्छी लगती है, समझ आती है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। तो ठीक है दोस्तों, बाय, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।